वेल्कम टू इस्टेनलोपिलस डिक्टेशन इस्टार्ट होगी तीन सेकिंड बाद इस्टार्ट उपाद्यक्ष महुदय अगर भारत की आर्थिक व्यवस्था को हम देखें तो यह कहने में कोई तुटी नहीं होगी की किरसी उसका आधार है किसी भी देश की सामाजिक और आर्थिक इस्टिती उस देश की भूमी की उत्पादन सक्ती पर निर्भर रहा करती है यदि भूमी की उत्पादन सक्ती में कोई कमी हो जाती है तो उस देश की आर्थिक और सामाजिक इस्टिती में भी कुछ परिवर्थन आरंभ हो जाता है किर्सी भारत के लिए एक आर्थिक विवस्था ही नहीं है यह एक संस्क्रती भी है जो लोग आंदोलन में विश्वास रखते हैं इनको पता ही होगा कि जितने भी आंदोलन इस देश में होते हैं वे समाज के नाम से धर्म के नाम से जाती के नाम से या राजनीती के नाम से होते हैं ऐसे आंदोलनों में कोई भी समाज सामिल हो लेकिन क्रसी समाज उसमें सामिल नहीं होता है उस आंदोलन के साथ क्रसी समाज की सहनुभूती भी नहीं होती है इसलिए यदि सभी बातों को ध्यान में रख कर हम देखें तो इस देश के लिए आवस्यक यह होगा की हमारी संस्क्रती की रक्षा के लिए और जीवन प्रणाली की रक्षा के लिए क्रसी पर विसेश ध्यान दिया जाए क्रसी के छेतर में इस वर्स काफी प्रगती हुई है यदि आप 1801 से 1901 तक का काल देखें तो आप देखेंगे कि हमारे देश में 31 अकाल पड़े जिनमें 4 करोड लोग मरे लेकिन आज हमारे खाद्य मंत्रालिय ने एक 100 रुपे मन के भाव पर गहुं खरीद कर एक भी आदमी को मरने नहीं दिया इसके लिए हमारा खाद्य मंत्रालिय बधाई का पात्र है एक बात मैं विशेश रूप से इस अवसर पर कहना चाहता हूँ आज कल हम लोग मानव सक्ती पर ज्यादय ध्यान ने देकर पुंजी पर ज्यादय निर्भर रहने की कोशिस करते हैं आपको याद होगा लगभग पांच दसक पहले मैं जापान की आर्थिक इस्त विवस्था बिगड़ गई थी लेकिन वहां के 60 लाख कास्तकारों ने क्रसी सिक्षा के बल पर इतना अनाज पैदा करके दिखलाया कि आज वे 10 करोड आदमियों का पालन पोसन कर रहे हैं वहां पर 30 ऐसे विश्विधालियें हैं जिन में क्रसी की सिक्षा दी जाती हैं जिन से 16,000 छात्र प्रतिवर्स सिक्षा पिराप्त करके निकलते हैं आज हमारे देश में परियाप्त करसी विश्विधालियें इस्थापित हो चुके हैं हमारे देश की 120 करोड जन संखिया को द्रश्टी में रखते हुए जापान एक बहुत छोटा सा राज्य है सायद हमारे राजिस्थान से कुछ ही बड़ा है उपाद्यक्ष महोदे यह ठीक है कि हम प्रगतिसील हैं लेकिन हमारी गती में तेजी आनी चाहिए शिरम की तरफ हमारा अधिक धियान जाना चाहिए जो पंच वर्सिय योजनाए हमने बनाई हैं उनमें हमारा लक्षे केवल यही नहीं था कि हम अधिक धन पैदा करें हमारा लक्षे यह भी था कि अच्छे आदमी पैदा करें जिससे की भारत में रहने वाले प्रतेक नागरिक का ठीक विकास हो मैं इस बात से सहमत हूँ की राजियों में जहां भहुमत के आधार पर विरोधी दलों की सरकारे हैं उनको तोड़ने का अधिकार केंदर को नहीं होना चाहिए लेकिन फिर भी हमें इस्तिती को देखते हुए भेद करना चाहिए गुजरात की सरकार तूट गई इसके लिए हमको अफसोस नहीं करना चाहिए जहां तक इस बिल का संबंद है मैं इसकी कमियों की तरफ आपका ध्यान दिलाना चाहता हूँ जिससे की आपको उसे ठीक करने की प्रेरणा मिले और इसको आप ठीक करके वहां का काम चलाए इसका आसिय यह भी नहीं है की जो पार्टी सरकार चलाती है वह सब सही काम करती है लेकिन फिर भी मैं यह मानता हूँ की जो गुजरात की सरकार तूट गई वह अच्छी बात हुई है गुजरात के लिए आपने संसद सदस्यों की जो समीती बनाई है वह एक ठीक कदम है लेकिन इस बात का आसवासन भी आपको देना चाहिए कि राज्चिय और जिला इस्तर पर जो समीतियां आप बनाने जा रहे हैं उनको सर्वदलिय बनाएंगे ताकि जनता की जो कठिनाईयां हैं वे आपके सामने प्रतियक्षे रूप से आ सकें और उनकी भावना के अनुसार वहाँ पर कुछ काम हो सके अगर ऐसी विवस्था नहीं होगी और बहर के लोगों को आप उन समीतियों में रखेंगे जिनको गुजरात की समस्याओ का कुछ भी ग्यान नहीं है तो परिणाम यह होगा कि आप गुजरात की समस्याओ को हल नहीं कर सकेंगे इसलिए मैं सुजाव देना चाहता हूँ कि आप इसमें ऐसी कानूनी विवस्था करें कि जिससे विभिन इस तरों पर सर्वदलिये समीतियां बनाई जा सकें और उनके माध्यम से सरकार के सामने सुजाव आएं कि वहाँ पर किस तरह से काम होना चाहिए गुजरात ओद्योगिक मामलों में अन्य राज्यों से थोड़ा भिन हैं फिर भी वहां की इस्तिती यह है कि आज भी प्रती व्यक्ति आए तीन सो रुपिय से अधिक नहीं है आज गुजरात में अन्य राज्यों के मुकाबले सबसे अधिक कर लगे हुए हैं यह उचित नहीं है